दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार के हर थाने में होगी महिला पुलिस की तैनाती, पुलिसिंग को दुरुस्त करने के लिए नीतीश ने की हाई लेवल मीटिंग। जी हां, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने महिला सशक्तिकरण के अपने एजेंडे को अब पुलिसिंग में भी प्राथमिकता देने का फैसला किया है। बिहार के सभी थानों में महिला पुलिस पदाधिकारी और महिला पुलिस की तैनाती होगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कल क्राइम कंट्रोल को लेकर एक हाई लेवल मीटिंग की। सीएम ने बैठक के दौरान यह निर्देश दिया कि सभी थानों में महिला पुलिस कर्मियों की तैनाती की जाए। शुक्रवार को सीएम नीतीश ने मीटिंग में कहा कि इससे थाने में आकर शिकायत करने वाली महिलाओं का मनोबल बढ़ेगा और उनकी शिकायतों का समाधान भी अब ठीक तरीके से हो पाएगा। मुख्यमंत्री के इस निर्देश को अब बिहार पुलिस के अंदर महिला सशक्तिकरण के ब्लूप्रिंट के तौर पर देखा जा रहा है। अगली बड़ी खबर, बिहार में बीएड एंट्रेंस में शामिल होने के लिए स्नातक में 50 प्रतिशत अंक हुआ अनिवार्य। जी हां, बीएड में प्रवेश पात्रता को लेकर सीईटी बीएड के स्टेट नोडल अधिकारी प्रोफेसर अशोक कुमार मेहता ने स्थिति स्पष्ट की है। उन्होंने कहा कि परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए स्नातक में 50 प्रतिशत अंक होना अनिवार्य है। यदि आवेदक को स्नातक में 50 प्रतिशत से कम अंक है तो फिर उसके लिए स्नातकोत्तर में 55 प्रतिशत अंक अनिवार्य किया गया है। साथ ही आपको बता दें कि बी बीटेक योग्यताधारी को गणित एवं विज्ञान विषय में अनिवार्यता के साथ 55 प्रतिशत अंक होना चाहिए। अगली बड़ी खबर, बिहार में ग्रामीण सड़कों के रखरखाव में बीस हजार को मिलेगा रोजगार, दस हजार लोगों की होगी स्थायी बहाली। जी हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के निर्देश पर ग्रामीण कार्य विभाग एवं ग्रामीण सड़कों का रखरखाव करेगा। इसमें अगले साल तक करीब बीस हजार लोगों को रोजगार मिलेगा। इसमें श्रमिक, ऑपरेटर व तकनीशियन के सहित इंजीनियर भी शामिल होंगे। करीब दस हजार लोगों की स्थायी बहाली की जाएगी। विभाग अपनी सभी सड़कों के रखरखाव की कार्य योजना बना रहा है। इसी महीने से रखरखाव संबंधी काम पूरी तरह विभागीय इंजीनियर और अधिकारी संभालने लगेंगे। अगले महीने करीब 700 असिस्टेंट और जूनियर इंजीनियर भी स्थायी बहाली के तहत विभाग को मिलने की संभावना है। इसके लिए प्रक्रिया अंतिम चरण में है। अगली बड़ी खबर, कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लगाने के मामले में अमेरिका से आगे निकला भारत, विश्व के अन्य देश काफी पीछे। जी हाँ, कोरोना की वैक्सीन लेने वालों की संख्या के मामले में भारत पहले स्थान पर पहुंच गया है। भले ही अमेरिका वैक्सीन के डोज के मामले में पहले स्थान पर बना हुआ है, लेकिन ऐसे लोगों की संख्या वहां भारत से कम है जिन्हें वैक्सीन की कम से कम एक डोज जरूर मिल गई है। वैक्सीन देने के मामले में दुनिया के अन्य देश भारत से काफ़ी पीछे छूट गए हैं।
अगली बड़ी खबर, बिहार में अब ब्लैक फंगस से पीड़ित मरीजों को मिलेगी पाँच लाख तक की मुफ्त दवा, हेल्थ मिनिस्टर का ऐलान। जी हां, बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने बताया कि कोरोना महामारी के साथ ही उससे उत्पन्न ब्लैक फंगस से बचाव की गंभीर कोशिश की जा रही है। उन्होंने बताया कि दवाओं उपलब्धता पर विभाग द्वारा नजर रखी जा रही है। ब्लैक फंगस से पीड़ित मरीजों के इलाज पर सरकार द्वारा प्रति मरीज चार पाँच लाख तक की दवा सरकारी अस्पतालों में मुफ्त दी जा रही है। इससे मरीजों की जान को बचाया जा रहा है। साथ ही उन्होंने बताया कि ब्लैक फंगस से बचाव की दवा एम्फोटेरेसिन बी इंजेक्शन की अब तक लगभग चौदह हजार वायल राज्य के विभिन्न अस्पतालों में उपलब्ध कराई गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में उद्योग के लिए छह हजार एक सौ निन्यानवे करोड़ के निवेश का प्रस्ताव, मंत्री शाहनवाज हुसैन बोले जल्द पूरा होगा आत्मनिर्भर बिहार का संकल्प। देश में कोरोना महामारी की वजह से आर्थिक गतिविधि धीमी पड़ गई है। बिहार में भी आर्थिक गतिविधि पर कोरोना की वजह से काफी असर पड़ा है, लेकिन बिहार में उद्योग को बढ़ावा देने के लिए निवेश प्रस्ताव पर कोरोना महामारी का कोई असर नहीं है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में मौजूदा एनडीए सरकार के गठन के बाद अब तक बिहार में उद्योग लगाने के लिए छह हजार एक सौ निन्यानवे करोड़ रुपए के निवेश प्रस्ताव आ चुके हैं। आपको बता दें कि बिहार के सभी जिलों के लिए एथेनॉल उत्पादन, ऑक्सीजन उत्पादन, food processing, health care, manufacturing, plastic और रबड़ जैसे विभिन्न उद्योग की स्थापना के लिए लगभग निवेश प्रस्ताव प्राप्त हुए हैं। वहीं मुजफ्फरपुर और बेगूसराय जिलों में सबसे अधिक हजार हजार करोड़ के निवेश प्रस्ताव यानी इन दो जिलों को मिलाकर ही 2000 करोड़ से ज्यादा के निवेश प्रस्ताव प्राप्त हो चुके हैं। बिहार के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन ने कहा कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में आत्मनिर्भर बिहार का संकल्प पूरा होकर रहेगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में शिक्षक बहाली के लिए 11 जून से आवेदन, सरकार ने जारी की अधिसूचना, 25 जून लास्ट डेट। जी हां, पटना उच्च न्यायालय द्वारा राज्य के प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूलों में छठे चरण के नियोजन में आवेदन नहीं करने वाले दिव्यांग को मौका देने के निर्देश के बाद शिक्षा विभाग ने तैयारी शुरू कर दी है। सरकार की ओर से बहाली की अधिसूचना जारी कर दी गई है। दिव्यांग अभ्यर्थियों को आवेदन के लिए पंद्रह दिनों का समय दिया गया है। बिहार शिक्षा विभाग की ओर से जारी अधिसूचना के मुताबिक राज्य के प्राइमरी और सेकेंडरी स्कूलों में छठे चरण के नियोजन के लिए दिव्यांग अभ्यर्थी 11 जून से लेकर 25 जून तक आवेदन कर सकते हैं। दिव्यांग अभ्यर्थियों को शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया में शामिल होने और आवेदन के लिए शिक्षा विभाग की ओर से शेड्यूल जारी कर दिया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में धीमी पड़ी कोरोना की रफ्तार, तेरह जिलों में 10 से भी कम मरीजों की हुई पहचान, पिछले 24 घंटे में मिले नौ सौ इक्यानवे संक्रमित मरीज। जी हाँ, राज्य में कोरोना संक्रमण का प्रभाव दिनों दिन कम होता जा रहा है। राज्य में पिछले 24 घंटे में नौ सौ नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान की गई है। एक दिन पूर्व ही राज्य में 1106 नए कोरोना संक्रमित मिले थे, जबकि कोरोना संक्रमण दर मात्र एक दशमलव जीरो एक फीसदी और स्वस्थ होने की दर संतानवे दशमलव चौंसठ फीसदी था। वहीं पटना में सबसे ज़्यादा एक सौ तैंतालीस नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है और जिन तेरह जिलों में दस से कम नए संक्रमित मिले हैं उसमें अरवल में चार, बांका में तीन, भोजपुर में पाँच, बक्सर में नौ, गया में छः, जमुई में सात, जहानाबाद में दो, कैमूर में छः, नालंदा में आठ, रोहतास में पाँच, शेखपुरा में चार, शिवहर में तीन और पश्चिमी चंपारण में नौ नए संक्रमित मिले हैं। अगली बड़ी खबर, देश में रूसी कोविड वैक्सीन स्पुतनिक वी भी बनाएगी सीरम इंस्टीट्यूट, डीसीजीआई ने मंजूरी दी। जी हां, कोरोना महामारी की रोकथाम के लिए देश में वैक्सीन उत्पादन और टीकाकरण पर सरकार पूरा जोर दे रही है। इसी कड़ी में drug controller general of India ने स्पुतनिक वी के निर्माण के लिए सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को मंजूरी दे दी है। मालूम हो कि भारत में रूसी वैक्सीन स्पुतनिक वी बनाने के लिए सीरम ने डीसीजीआई से ट्रायल लाइसेंस की अनुमति मांगी थी। डीसीजीआई की मंजूरी के बाद सीरम भारत में स्पुतनिक वी का निर्माण कर सकेगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में गर्मी की मार, चार दिनों तक चिलचिलाती धूप से राहत नहीं, लू का अलर्ट जारी। बिहार में यास तूफान के बाद अब लोगों को गर्मी सता रही है। राज्य के लोगों को अभी चिलचिलाती धूप से चार दिनों तक राहत नहीं मिलने वाली है। मौसम विभाग की ओर से इसको लेकर सूचित भी किया गया है। वहीं बताया जा रहा है कि बिहार में मानसून की एंट्री 12 जून तक हो सकती है। मौसम विभाग की माने तो बिहार में अभी चार दिन तक लगातार गर्मी लोगों को सताएगी। मौसम विभाग के सूत्रों के मुताबिक राज्य में अभी तापमान और बढ़ेगा। बताया जा रहा है कि अगले दो दिनों में तापमान दो से तीन डिग्री तक अधिक बढ़ सकती है। वहीं आपदा विभाग ने लू का अलर्ट पूरे बिहार में जारी किया है। विभाग ने कहा कि गर्मी से बचने के लिए लोगों को अतिरिक्त सावधानी बरतनी चाहिए। अगली बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर में तीन दिनों में तीन बच्चों में एईएस यानी चमकी बुखार की पुष्टि, आंकड़ा हुआ 25, फिलहाल तीन बच्चे पीको में भर्ती। जी हाँ, कोरोना के बीच मुजफ्फरपुर जिला और उसके आसपास के जिलों में तापमान बढ़ने के साथ एक बार फिर चमकी बुखार पांव पसारने लगा है। मुजफ्फरपुर में पीड़ित बच्चों की संख्या बढ़ने लगी है। कुछ दिनों से चमकी बुखार से पीड़ित कई संदिग्ध बच्चों को गंभीर हालात में एसकेएमसीएच में भर्ती कराया गया है। जानकारी के अनुसार पिछले तीन दिनों में तीन बच्चों में एईएस यानी चमकी बुखार की पुष्टि हुई है। बुधवार, गुरुवार और शुक्रवार को एक एक बच्चे में एईएस की पुष्टि हुई है।
बड़ी खबर, बिहार में दूर होगी मेडिकल स्टाफ की कमी। बिहार कौशल विकास मिशन युवाओं को छह तरह की ट्रेनिंग देगा, फिर कोविड हॉस्पिटल में ऑन जॉब ट्रेनिंग भी। कोरोना संक्रमण के दौरान मेडिकल स्टाफ की कमी को देखते हुए श्रम संसाधन विभाग ने कौशल विकास मिशन की मदद ली है। कौशल विकास केंद्रों में चिकित्सा क्षेत्र की छह विधाओं का प्रशिक्षण शुरू करने का फैसला लिया गया है। मिशन के तहत अब युवाओं को चिकित्सा क्षेत्र से संबंधित प्रशिक्षण दिया जाएगा। साथ ही मंत्री जीवेश कुमार ने बताया कि देश कोरोना महामारी से लड़ रहा है, इसे लड़ने के लिए अनुभवी सेवकों की जरूरत को देखते हुए विभाग ने यह फैसला लिया है।
जाएगा।
चिकित्सा क्षेत्र से संबंधित जॉब की कुल छह विधाओं में प्रशिक्षण दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन छह विधाओं में प्रशिक्षण दिया जाएगा उनमें general duty assistant, home health aide, emergency medical technician, phlebotomist, medical equipment technology assistant शामिल है। अगली बड़ी खबर, पप्पू यादव के लिए राहत भरी खबर, हाईकोर्ट में जमानत अर्जी के लिए मिली मंजूरी। जी हां, जन अधिकार पार्टी के अध्यक्ष और पूर्व सांसद पप्पू यादव से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। पप्पू यादव और उनकी पार्टी के नेताओं और कार्यकर्ताओं के लिए यह एक राहत भरी खबर है। पप्पू यादव, जिन्हें पिछले दिनों मधेपुरा सेशन कोर्ट ने बत्तीस साल पुराने केस में जमानत देने से इनकार कर दिया था, अब वह जमानत के लिए पटना हाईकोर्ट में याचिका दायर कर सकते हैं। दरअसल पटना हाईकोर्ट में इन दिनों गर्मी की छुट्टी चल रही है और इस दौरान हाईकोर्ट में जमानत याचिका दायर करने पर रोक लगी हुई है, लेकिन पप्पू यादव की तरफ से जमानत याचिका दायर करने के लिए हाईकोर्ट से आग्रह किया गया था। इसे अति महत्वपूर्ण मामला बताते हुए हाईकोर्ट से पप्पू यादव की पत्नी पूर्व सांसद रंजीत रंजन ने जो आग्रह किया था उसे कोर्ट ने स्वीकार कर लिया है। अब पप्पू यादव की जमानत याचिका पर पटना हाईकोर्ट में सुनवाई हो पाएगी। अगली बड़ी खबर, नीतीश कुमार को परिस्थितियों का सीएम बताने वाले एमएलसी टुन्ना पांडे बीजेपी से निलंबित। जी हां, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और अपने ही पार्टी के खिलाफ बयानबाजी करना एमएलसी टुन्ना पांडे को भारी पड़ गया। बीजेपी ने टुन्ना पांडे को पार्टी से निलंबित कर दिया है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने टुन्ना पांडे के निलंबन का पत्र जारी किया है। टुन्ना पांडे ने जदयू नेतृत्व के खिलाफ बयानबाजी की थी। इसके बाद पार्टी की अनुशासन समिति की ओर से कारण बताओ नोटिस जारी किया गया था। दस दिनों में उन्हें जवाब देना था, लेकिन नोटिस मिलने के बावजूद टुन्ना जी पांडे ने गठबंधन धर्म के खिलाफ बयानबाजी की। इस पर संज्ञान लेते हुए प्रदेश भाजपा अध्यक्ष ने उन्हें तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया है।
और अंत की बड़ी खबर, सीबीएसई के इसी सत्र से कोडिंग और डाटा साइंस को किया गया शुरू, केंद्रीय शिक्षा मंत्री ने दी जानकारी। जी हां, राष्ट्रीय शिक्षा नीति की सिफारिशों को अमल में लाते हुए सीबीएसई ने इसी सत्र से स्कूलों में कोडिंग और डाटा साइंस को बतौर कौशल विषय के रूप में शुरू कर दिया है। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने ट्वीट करके कहा कि नई शिक्षा नीति 2020 के तहत उन्होंने स्कूल में कोडिंग और डाटा साइंस विषय को पढ़ाना शुरू करने का वादा किया है। मुझे इस बात की खुशी है कि सीबीएसई ने इसी सत्र में वादे को पूरा किया है। माइक्रोसॉफ्ट के साथ मिलकर सीबीएसई भारत की भावी पीढ़ियों को नए ज़माने की कौशल से सशक्त बना रही है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि वर्तमान में बिहार में श्रम संसाधन मंत्री कौन है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।